गाइस स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नई वीडियो में। तो गाइस इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप लोगों को google analytics का Tracking कोड को कैसे ऐड करना है एंड google Analytics का कैसे कोड को गाइस आपको फाइंड करना है। गाइस जो पहले google Analytics का Tracking कोड था वो हमें इजीली मिल जाता था, लेकिन गाइस जब से google Analytics का अपडेट आया तब से गाइस काफ़ी लोगों को मैसेज आता है एंड कि हमें यहाँ पे google Analytics का Tracking कोड नहीं मिल पा रहा है। तो हम यहाँ पे Google Analytics कोड को भी फाइंड करेंगे एंड Google Analytics कोड को भी गाइस यहाँ पे ऐड करेंगे। तो सबसे पहले गाइस आपको क्या करना है, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने Google Analytics का कोड यहाँ पे ओपन किया हुआ है, तो इसे गाइस मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ। तो आपको क्या करना है गाइस, सबसे पहले आपको अपने Google Analytics का यहाँ पे अकाउंट को ओपन कर देना है एंड गाइस ओपन करने के बाद गाइस आपको अपने वर्डप्रेस वेबसाइट का भी ओपन कर देना है, क्योंकि गाइस हम Google Analytics का जो Tracking कोड है उसको भी गाइस हम अपने वेबसाइट में गाइस हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो आपको सबसे पहले गाइस यहाँ पे अपने वर्डप्रेस वेबसाइट को लॉगिन करना है और Google Analytics के अकाउंट को भी गाइस लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको सबसे नीचे लेफ्ट साइड में आपको दिखाता है एडमिन करके, तो हमें गाइस यहाँ पे एडमिन पे क्लिक करना है और एडमिन पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको दिखेगा यहाँ पर डेटा स्ट्रीम। तो गाइस आपको डेटा स्ट्रीम पे क्लिक कर देना है एंड गाइस क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे आपके वेबसाइट का नाम दिखा देगा, आपको गाइस इस पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद गाइस अब आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा और यहाँ पे गाइस आपको दिखा देगा व्यू टैग इंस्ट्रक्शन। तो गाइस आपको इस पे क्लिक करना है और थोड़ा सा गाइस आपको वेट करना है, क्योंकि गाइस यहाँ पे आपको दिखा दे रहा है कि लोडिंग हो रहा है। अब जैसे गाइस यहाँ पे लोडिंग होगा तो लोडिंग होने के बाद गाइस अब आपको यहाँ पे दिखाई देगा और यहाँ पे लिखा है गाइस इंस्टॉल मैनुअली, तो आपको गाइस इंस्टॉल मैनुअली पे क्लिक करना है और यहाँ पर गाइस आपको कोड शो हो रहा है। तो इस कोड को गाइस हमें यहाँ से कॉपी कर देना है। ये गाइस वही कोड है जिस कोड को हम अपनी वेबसाइट में लगाते हैं और लगाने के बाद गाइस हमारी वेबसाइट का जो डेटा होता है वो Google Analytics गाइस यहाँ से ट्रैक कर लेता है। अब आपको वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में आना है एंड डैशबोर्ड में आने के बाद गाइस यहाँ पे अपीयरेंस लिखा हुआ एंड आपको गाइस यहाँ पे थीम फाइल एडिटर पे क्लिक करना है और फाइल थीम फाइल एडिटर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस आपको दिखा था हेडर डॉट पी एच पी, तो यहाँ पर आपको शो कर रहा है, इस पे गाइस आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद गाइस इधर आपको दिखाई देगा गाइस यहाँ पे हेड सेक्शन, तो आपको हेड सेक्शन पे एक इंटर कर देना है एंड इंटर करने के बाद गाइस आपको इस कोड को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। जैसे गाइस आपको दिखा दे रहा है कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी डाला हुआ है, यहाँ पर लिखा गया कि Google Analytics and Google Analytics का गाइस यहाँ पे Tracking कोड आपको शो कर रहा है। तो हमें क्या करना है गाइस, अपने Google Analytics का जो हमारा Tracking कोड होता है वो गाइस आपको यहाँ पे डाल देना है, तब जाके गाइस Google Analytics डेटा को ट्रैक करेगा, यानी कि हम अपनी वेबसाइट के जो भी हमारा डेटा होता है वो गाइस हम यहाँ पे देख पाएंगे। तो आपको गाइस यहाँ पे Google Analytics का Tracking कोड को ऐड करना है एंड Google Analytics का Tracking कोड को सबसे पहले गाइस आपको फाइंड करना है। सो गाइस I hope कि आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि कैसे करके हमने यहाँ पे Google Analytics का Tracking कोड को फाइंड किया एंड कैसे करके हमने यहाँ पे Google Analytics Tracking कोड को ऐड किया। तो गाइस अगर आपका कोई भी डाउट है कमेंट कीजिएगा एंड इंस्टाग्राम पे जाके भी गाइस आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। एंड गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड गाइस फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइस आपको अपने ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।